दो बड़ी खबरें हैं जिसको लेकर बात कर रहा हूं और MEDIA का चरित्र दोनों से आपको समझ में आएगा। जिस तरह से आगरा की लड़की के साथ दुर्व्यवहार हुआ है और उनकी मौत, उनको जला दिया गया, उसके बाद उन्हीं के घर में एक भाई, जो उनका चचेरा भाई है, उसने सुसाइड कर लिया और उसकी अलग-अलग थ्योरी आ रही है। थ्योरी कुछ भी हो, अगर वो आरोपी भी है या उसकी कुछ गलती भी है तो आखिर पुलिस ने उसको अरेस्ट किया, फिर पुलिस ने उसे क्यों छोड़ दिया? क्या मरने के लिए छोड़ दिया? उसे जानबूझ के पुलिस ने धमकाया, डराया ताकि वो सुसाइड कर ले। लेकिन जिस तरह से BAHUJAN SMAJ के लोग लगातार नाराज हो रहे हैं, जिस तरह से गुस्सा में, मैं लगातार SOCIAL MEDIA वॉच कर रहा हूँ कि किस तरह से लोगों में नाराजगी है, किस तरह से लोग गुस्से में हैं, और अब जाके सरकार की नींद टूटी है और डिप्टी सीएम वहाँ पहुँचते हैं। लेकिन सोचिए कि कितना बड़ा मामला है, किस तरह की पुलिस व्यवस्था काम करती है कि एक ही परिवार में एक तो विक्टिम फैमिली है, उस पर से एक लड़के को सुसाइड करना पड़ता है, जबकि पुलिस ने उस लड़के को अरेस्ट किया था, हिरासत में लिया था, फिर क्यों छोड़ना पड़ा? अगर वो कुछ उसकी कोई गलती थी, गुनहगार था, तो उसको रखना चाहिए था। तो ये एक बड़ा फैक्टर है जिसे हमें लगता है कि एड्रेस करना चाहिए, हमसे बा, हमें बात करनी चाहिए इस पूरे मसले पर। उसके बाद जिस तरह से लगातार हालात बदल रहे हैं, ये ये एकदम से लाजमी है कि आ, किस तरह के हालात हो गए हैं और MEDIA की भूमिका बहुत अहम है। कोई उस पर कोई बात नहीं कर रहा है, कोई कुछ कह नहीं रहा है, कोई दिखा नहीं रहा है। लेकिन एक ही फैमिली से विक्टिम फैमिली के भाई की खुदकुशी करनी पड़ती है। अलग अलग तरह के एंगल आ रहे हैं, अलग अलग तरह की बातें कही जा रही है, लेकिन कुछ भी हो, इस पूरे मामले में जांच होनी चाहिए, न्याय मिलनी चाहिए। कानून व्यवस्था का मामला तो है, किस तरह से दिन दहाड़े एक लड़की पर आप पेट्रोल डाल देते हैं, जला देते हैं, ये बहुत ही खतरनाक है, चिंताजनक है और डराने वाला भी है। तो बहुत ही सचेत होने की ज़रूरत है, जागरूक होने की ज़रूरत है कि किस तरह से ये घटनाएं हो रही है। लेकिन MEDIA की जो पूरी भूमिका है वो कटघरे में खड़ा है। दूसरी जो बड़ी खबर है कि NAGPUR में बहुजनों की इतनी बड़ी रैली हो रही है। VAMAN MESHRAM जो कि बामसेफ के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष अध्यक्ष हैं और उनका जो बामसेफ गुट है उसकी 22 आज से ही एक शुरुआत हुई है। अधिवेशन 35वां अधिवेशन है, 3 दिनों का अधिवेशन, उसमें लाखों लोग पहुंचे हैं देश भर से, लेकिन कहीं कोई टीवी पर चर्चा नहीं होगी, जबकि तमाम लोग आरएसएस की बैठक हो, छोटे-छोटे साधु संतों का आंदोलन हो, पता नहीं उसको क्या कहते हैं आजकल, धर्म संसद, फलाना संसद, ढिमकाना संसद, और उसकी जिस तरह से कवरेज होती है और जिस तरह से BAHUJAN SMAJ के लोगों की खबरों को दरकिनार किया जाता है। सोचिए, NAGPUR दीक्षा भूमि है, बाबा साहब के लिए ऐसे ही प्रसिद्ध है, और NAGPUR में लाखों लोग जुटे हैं देश भर से। SOCIAL MEDIA पर सबसे बड़ी खबर है BAHUJAN SMAJ के लिहाज से, लेकिन टेलीविज़न के लिए कोई खबर नहीं है। तो ये भी एक खतरनाक संकेत है जिस पर हमें लगता है कि बात करनी चाहिए। तो टेलीविज़न चैनल से अब साफ हो गया, अखबारों से साफ हो गया, MEDIA से साफ हो गया है कि S C S T O B C के लिए न तो मरना खबर है, न उनकी राजनीतिक पहचान खबर है। वो लाखों की रैली कर ले वो भी खबर नहीं है। मतलब आप कुछ भी कीजिए आपके लिए कोई खबर नहीं है। तो ये एक चिंता का विषय है कि किस तरह से एक बच्ची की हत्या कर दी जाती है सरेआम, पेट्रोल डालकर दिन दहाड़े। उसके बाद उसके ही परिवार को के को के एक शख्स को खुदकुशी करनी पड़ती है जिसको पुलिस उठा के ले गई थी। लेकिन पुलिस की तरफ से कोई बयान नहीं आ रहे हैं। यहाँ तक कि लोगों को मिलने नहीं दिया जा रहा है, मारा पीटा जा रहा है, परिवार वालों से नहीं मिले जा रहा। लेकिन जिस तरह से देश भर में लोगों में गुस्सा है उससे साफ है कि अब खासकर BAHUJAN SMAJ के लोग और शेड्यूल कास्ट के लोग बहुत सचेत हैं और बहुत ही निडरता से अपनी बात कह रहे हैं। और दूसरी तरफ आपकी राजनीति के लिए कोई जगह नहीं है अखबार में और टेलीविज़न में। तो ये दोनों बड़ी बातें हैं जो मैं आपसे आज कहना चाह रहा था। बहुत ज़्यादा बातें नहीं कर पाऊँगा क्योंकि कुछ कहने के लिए नहीं है, बहुत उदास हूँ, दुखी हूँ जिस तरह की घटना हुई है। लेकिन एक बात साफ है कि पूरी तरह से MEDIA बेनकाब हुआ इस दोनों मामले को लेकर। और मैं बार बार कह रहा हूँ कि जिस तरह के हालात हैं उससे साफ है कि लोग जो हैं वो अब धैर्य खोते जा रहे हैं और BAHUJAN SMAJ के लोगों को समझने लगा आने लगा है कि MEDIA, अखबार, टेलीविज़न सब उनके खिलाफ है। तो ये एक बड़ी बात है जो कहना चाह रहा हूँ। अब नेताओं को ज़रूर इस पर S C S T O B C minority के जो नेता हैं, जिनको हम आप वोट करते हैं, जिनकी बात करते हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो चुप्पी तोड़े। मायावती ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके प्रेस रिलीज जारी की है और विक्टिम फैमिली को के, के बारे में बात करनी चाहिए और उसे न्याय मिले। और तो MEDIA की भूमिका खासकर इन दोनों मामलों में काफ़ी संदिग्ध है। और इसलिए मैं कहता हूँ कि बहुजनों की हार हो, जीत हो, अत्याचार हो, जश्न हो, किसी के लिए अखबार और टेलीविज़न में अब जगह नहीं है। आज एकदम छोटी सी बात रख रहा हूँ। शुक्रिया आप सब लोगों का। SHAMBHU Kumar Singh, National Dastak, Delhi.
National Dastak को देखने वालों से अपील है कि वह National Dastak के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।